तो सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट ट्यार करेंगे तो यह हमने लाइनिंग और नेट पोनों को साथ जोड़ेंगे और यह हमने से सेंटर किया है यहां से हम स्लाइस टार्ट करेंगे यह मरी एक साइड की स्लाइड लग चुकी है अब हम दो सी साइड से स्लाइड लाएंगे अब हमने यह साइड बोल गले को अपनी बची के साइड के हिसाब से कट करेंगे यहां से इसकी नेल लेंध फाइड इंच है और यहां से भी इसकी बिट फाइड इंच है तो अब हम इस इजाफी कपड़े को अंदर की तरफ टर्म करके यहां पे स्लाइड लगाएंगे अब हमने जो प्रंट पार्डी पार का जो शेंटर किया था इसकी बिट फाइड लगाएंगे तो यहां पिंस लगाँगे यह मारा फ्रंट बीबडी पार्ट है और यहीं सीटि साइड आपने कलेे को सुर्थ न करके तो यहां पिंस लगाएंगे अब हम सबसे पहले सेंटर में प्लाई लगाएंगे व्यूर्स अब हम चेक करेंगे कि हमारा गला सेंटर में है तो हम सेंटर चेक करने का तरीका ये है कि सबसे पहले गले को इस तरह से पकड़ें और इस तरह से आम होल के दोनों किनारों को आपस में जोड़ें और यहां से आप चेक कर सकते हैं कि आपका गला सेंटर में है या नहीं तो ये हमारे कोने दोनों बराबर हैं लेहाजा हमारा ये गला सेंटर में हैं अब हम इसको खोलेंगे और यहाँ पर हम फ्यूजिंग के साथ किनारे किनारे पर स्लाई लगाएंगे ये हमारी स्लाई लग चुकी है अब हम क्वार्टर इंच का मार्जन छोड़के यहां से कट करेंगे और गले को पल्टेंगे और यहां हम छोटे छोटे अंदर काट बगाएंगे अब अंदर की तरफ टर्म करेंगे तो यह हमारा गला त्यार हो चुका है अब हम बैग पार्टे जिप लगाएंगे जिब लगाने के लिए वहाँ हम सिंपल ब्लैक कपड़ा यहाँ पे यूज करेंगे ताके हमारी जिब जो है और अठर से दिखाई नदे तो यहाँ हम यह पती जो है यहाँ इसतरह से रहके ये सीडी साइड है तो यहां हम सीडी साइड पे यह पती कि इधर स्लाइल खाएंगे और फिसको अंदर की तरफ टर्म करेंगे तो यहां हम स्लाइस स्टार्ट करेंगे और अब हम दूसरी साइट में यहां से स्टार्ट करेंगे स्लाइस तर जब हमने यह जो सीधी साइड पे ब्लाइक पीस लगाया था इसको हम इस तरह से अंदर की तरफ टर्म करेंगे और यहां इधर जिप के ऊपर रखके एक साइड पे इस तरह से तो यहां हम किनारे किनारे पे स्लाइ लगाएंगे कि आत草 कि प्रयुम्यु authority । यह मारी स्थी साइड हैंог यह मारी सीधी साइड है और यहां पे हमने पट्ट लगाई थी दह्ट हमने इसको अंदर की तरह की इस तरह से टन किया है इस तरह से डबल टन किया है इस तरह से टन करके फिर हमने दुबारा टन किया और फिर इस तरह से हमने इसको सेट किया है स्री से अब हम यहां पे रहके तो इसको जिप को ओवरलाप करेंगे और यहां पे एक पैर का मार्जन तो यहाँ पे यहां से slice start करेंगे और यहां उपर तक लगाएंगे यहां हम एक नीचे पिल लगाते हैं और यहां से अब हम slice start करेंगे वियोजिय विट के लिए हमने machine का foot change किया था पहली slice तो जितना इसा हमने ओवर्लैप करना है उतने इसे पर हम एक पैर का मार्जन रखके यहां के स्लाइल गाएं अब हम यहां से यहां से हम नीचे से लाव करेंगे फिर जब हम यहां से इसको लाव करेंगे तो यहां इन दोनों इसों को इस तथा से पल्टेंगे और यहां अंदर से यह हमारा पारफ्ट है यहां से शुरू करके दोनों इसों को जहां से इससे भी इस तरह से अंदर करके तो यहां अम उस्लाइए लगाएंगे पीट इसको इतने इसे coon लाव कर देंगे जिप को नीचे से लाव कर दिया है और यहां जो हमारा इजाफी कपड़ा था यहां से भी अंदर से हमने इसको लाव कर दिया है और अब हमारी जिप रैडी हो चुकी है यह आप दे सकते हैं अब यह अंदर की तरफ यह जो हमारा इजाफी कपड़ा है यह जो हमारा इजाफी कपड़ा है इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे अंदर की तरफ और यहां पे हम तरपाई कार देंगे इस तरह से और यहां पर हम इसको तरपाई करेंगे उसके बाद अब हम लाइनिंग यहां पर टैट करेंगे यह बैग पार्ट इसको हमने जिपल गई है यह हमारा सीधा इसा है इसको हम इस तरह से अब उल्टा करेंगे उल्टा करने के बाद लाइनिंग का बैग पार्ट जिसको हमने सेंटर से कट किया था यह हमने इसको सेंटर से कट किया था इसको इस तरह से उल्टा करेंगे और इसको यहाँ पे सेट करेंगे और एक साइड को इधर सेट करेंगे और यहाँ पे हम जितना साथी का है उसको छोड़के चाहिज इससे को टन करके और की तरफ तो यहां से इस तरह करके इसको हम सुरिधा गे से हम करें और इस तरह इस दूसरी साइड को भी यहां पे हम हम करें अब हम एक साइट को यहां से शुरू करते हैं जितना हिसा हमारा जिप का खुलने वाला है उसको छोड़ के बिल्कुल किनारे पे हम इसको इसको इससरा से टैन करके हम करेंगे हम करें की सब्सक्राइब करें याम पूरर चुने वी को दोनों साइड से कर दिया है और भाएं से दिखाई नहीं दे आहगी और बाहर की साइड ważne हिस सकते हैं प्रक्टरा नींग को सब्सक्राइब कर दिया है और यह जिप चैटकर चुकी है हम आपको जीप को खोल के दिखाएंगे यह जीप इस तरह से खूल रही है यह सामी से खूल भी जाएगी और अंदर से दिखाई नहीं देगी अंदर से हमने इसको किटन कर दिया है तब हम जीप बंद करेंगे तब हम यहां से बैग कले की कटिंग करेंगे ईटीनहीं हो तो हम फिर थोडंत को थोड़ा सा खोल लेंगे इसको कोल के हम इसको इस्तरा से टन INTERienie और यहां से दोनों को पकड़के इस तरह की जोड़के हम पहीं हाटते इस सब्सक्राइब त्रुंगे सिर्फ हम एक इंच ही करेंगे और यहां से भी हम इसको पूने दो इंच लेंगे यहां लंबाई के रुख से एक इंच यहां से हम एक इंच पे निशान लगाएंगे और यहां से पूने दो इंच पे अब हमारे बैग गले की कटिंग हो चुकी है अब हम इसको कपड़ा लगा के अंदर की तरफ हम करेंगे यह हमने रेपी कपड़े की कटिंग की है अब हम इसको इस तरह से डबल करेंगे और यहां पर इस तरह से इसको रख के स्लाइल है यहां से हम थोड़ा सा कपड़ा इस तरह से अंदर की तरफ करेंगे अब हम दूसी साइट के इस तरह से कपड़े को अंदर की तरह इस तरह टर्म करेंगे और यहां पर स्लाइल शुरू करेंगे अब हमने यह जो डबल कपड़ा लगाया था इसको अंदर की तरह टर्म करेंगे इस तरह से अंदर की तरह टर्म करेंगे और यहां पर स्लाइल लगाएंगे इसी तरह से दूसी साइट में भी यहां पर स्लाइल लगाएंगे